अगर आपने Mr. Technical को सब्सक्राइब नहीं क्लिया है तो तुरण सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन पर टैप करें और नए वीडियो के लिए दोस्तों कर मैं आपसे बात करूँ पिछले दो महीनों की तो Xiaomi इंडिया की नंबर वन कमपनी हो गई है ऐसे में Honor जो की काफी एच्छे स्मार्टफोंस बनाती है वो कॉंपडीट करने की कोशिश कर रही है Xiaomi को और लगातार तीन महीनों से यहां पे स्मार्टफों पे स्मार्टफों लाँच करती जा रही है अगर हम बात करें Honor 9i की जो की लाँच हुआ था दो महीने पहले और अभी आपको मिल जाएगा 20 दिन पहले लाँच हुआ था Honor 7X और अभी टीज किया गया है Honor 9 Lite Flipkart.com के उपर और यह आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगा इंडिया के अंदर तो आज हम आपसे बात करने वाले है Honor 9 Lite की फोन में आपको क्या का स्पेक्स मिलेंगी, क्या का मिलेंगे फीचर और यह कितना अलग होगा Honor 7X से या फिर हम बात करें Honor 9i से तो देखते रहे हैं ये वीडियो और हाँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे हमारा तो लाइक जरू कीजेगा तो अगर हम बात करें आपसे Honor 9i Lite के बारे में तो इसकी हाइलाइट क्या है हाइलाइट है कैमरा रियर साइड में आपको मिल जागा 13 मेगा पिक्सल प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा और अगर बात करें फ्रेंट कैमरा की तो यहाँ पे भी सेम कैमरा आपको देखने को मिल जागा 13 मेगा पिक्सल प्लस 2 मेगा पिक्सल जी हाँ फ्रेंट में भी आपको डूल कैमरा देखने को मिलेगा तो यह एक यहाँ पे plus point है और सामने की तरफ से आप portrait mode वाली photo capture कर पाएंगे as well as जैसे आप rear side से capture करते हैं और यहाँ पे phone की design काफी अच्छी लग रही है अगर आप देखेंगे तो front में आपको 2.5D curved glass मिल जाता है और rear side में भी आपको curved glass मिल जाता है 2.5D वाला तो पीछे की तरफ glass body दी गई है सामने की तरफ glass मिलेगा ही 18.09 का display होगा जो कि 5.65 इंच गा होगा Full HD plus resolution का support करता है तो यहाँ पे एक plus point है प्रोसेसर जी हाँ Honor 7X में जो आपको मिला था सेम वह प्रोसेसर किरिन 659 यूश किया गया है जो कि एक octa core CPU है और यह अगर आप compare करेंगे Snapdragon से तो लगबख से 625 के आसपास यह आपको performance दे देगा अगर बात करें बैटरी की तो बैटरी यहाँ पे आपको मिलेगी 3000 mH की थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती थी लेकिन अगर हम बात करें normal users के हिसाप से तो आप अगर एक normal user है तो एक दिन आपका आराम से निकल जाएगा इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी दो variant में phone launch होगा 3GB और 4GB RAM के साथ में 32GB और 64GB onboard storage के साथ में अगर हम बात करें phone की price की तो price होगा 11,600 के आसपास चाइना में जो launch किया गया है लगबक से तो 12,000 के अंदर ये phone आपको starting model इसका मिल जाएगा color variant है आपको मिलेंगे 3 black, blue और grey तो आपको जो पसंद है आप ले सकते हैं बिल्कुल से तो ये phone आपको देखने को मिलेगा flipcard.com पे exclusive तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए तो like कीजिए वीडियो को, share कीजिए अपने दोस्तों के साथ subscribe कीजिए चैनल को, साथ में बिस कीजिए bell icon को, तक कि आप देख पाएं ऐसी interesting videos सबसे पहले thanks for watching, फिर मिलेंगे ऐसी किसी interesting video में